नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका news twelve the public voice में। मैं अनिल कंवर अपने सहयोगी अवंती घरैक के साथ। बेटी है अभियान, अभिमान। अगर देखा जाए तो इस वाक्य को पूरा किया है प्रदेश के पहले जो मुख्यमंत्री बने हैं मुकेश अग्निहोत्री की पुत्री ने। अगर बात की जाए इन चुनावों की तो कहीं ना कहीं जो दायित्व था या ये कहें कि भूमिका अगर पूरे चुनावों की मुकेश अग्निहोत्री की बांधी थी तो वो थी उनकी बेटी, जिन्होंने पूरा चुनाव देखा उनका, क्योंकि उनके वो एक स्टार प्रचारक थे और पूरे हिमाचल का दायित्व उनके पास था, तो समय नहीं था इतना कि वो अपनी विधानसभा को समय दे पाए। तो ऐसे में जो बेटी है, जो उनका अभिमान भी है, वो कहीं ना कहीं चुनावी मैदान में पहली बार उतरी और जब वो उतरी तो हरोली से रिकॉर्ड मतों से मुकेश अग्निहोत्री जी जीतकर भी आए और सरकार भी भाजपा की, कांग्रेस की यहाँ पर बनी। और जो सबसे पहले जो एक इतिहास यहाँ पर अगर हम बात करें, हिमाचल में एक इतिहास रचा गया है वो मुकेश अग्निहोत्री जी के नाम का, क्योंकि उन्हें उप मुख्यमंत्री यहाँ पर बनाया गया है। एक रिवाज यहाँ पर जरूर शुरू किया था। तो इस वक्त हमारे बीच मौजूद हुई हैं मुकेश अग्निहोत्री जी की सुपुत्री आस्था अग्निहोत्री जी। आइए सीधी बात करते हैं उनसे। आस्था जी, पहले तो आपका स्वागत है।
Thank you.
पहले तो आपको ढेर सारी बधाई और कहीं ना कहीं आपके पिताजी ने एक इतिहास रच दिया है उप मुख्यमंत्री को लेकर, तो कैसा लग रहा है?
बहुत गर्व हो रहा है। मेरे पापा ने एक सामान्य परिवार में जन्म लिया था और संघर्ष करके आज इतिहास रचा है, प्रथम उप मुख्यमंत्री बने हैं। मैंने करीब से उनका समर्पण देखा है अपने, अपनी जनता के प्रति, पार्टी के प्रति। उन्होंने बहुत त्याग दिए हैं दिए हैं, बीमारी में भी लगातार काम किया है। मेरी मम्मा ने बहुत त्याग दिए हैं, तो कहीं ना कहीं उनके परिश्रम और त्याग की वजह से आज इस इतिहास को रच पाए हैं। बहुत गर्व है उन दोनों पे।
आस्था जी, अगर बात की जाए तो पहली बार आप चुनावी रण में कूदे थे, तो कैसा अनुभव आपका रहा इस चुनावी रण में?
बहुत अच्छा अनुभव रहा। जहाँ भी हम हरोली में जाते थे, उत्सव की तरह ये चुनाव लड़ा गया। लोगों ने बहुत प्यार दिया और अपने पापा के लिए लोगों की आंखों में बहुत इज्जत देखी और विकास की कदर की। हरोली एक ऐसा इलाका है जिसने हमेशा विकास की कदर की है और पूरे प्रदेश में संदेश भिजवाया है बाकी विधायकों के लिए भी कि अगर आप विकास करेंगे आपको कभी भी कोई डिफीट नहीं कर सकता, आपकी जीत सुनिश्चित जनता करेगी। तो हरोली की जनता का बहुत बहुत आभार जिन्होंने मुझे, मेरे परिवार को और खासकर मेरे पापा का हमेशा इतना साथ दिया है और इतना प्यार दिया है हमें, और मिलकर हमने हरोली को, प्रदेश को बहुत आगे ले जाना है विकास के रास्ते पे।
तो किन चुनौतियों का आपको सामना करना पड़ा, क्योंकि ये चुनाव भी आपके लिए पहला चुनाव था? ऐसा कोई वाक्य आपको याद है जो लोगों ने आपसे जिस समस्या को अवगत कराया होगा, अब आपका वो एम होगा कि उसे सबसे पहले निपटाया जाए?
जी, मुझे हैरानी इस बात की हुई थी कि पाँच साल जब भाजपा सरकार थी, हमारे दो डिग्री कॉलेज थे, खड कॉलेज, उसकी बिल्डिंग तैयार थी, पर फर्नीचर और वायरिंग बची थी जब कांग्रेस की सरकार बदली पिछली बारी। पाँच साल में भाजपा सरकार से वो वायरिंग नहीं लग पाई, फर्नीचर नहीं लग पाया और हमारी बच्चियाँ जो वहाँ पढ़ती हैं वो मजबूर हो गई छोटे छोटे कमरों में शिक्षा लेने को, जबकि इतना अच्छा कैंपस तैयार है। वैसे ही हरोली कॉलेज था, डिग्री कॉलेज है, उसकी पाँच साल में भवन ही नहीं बना पाई सरकार। वैसे स्किल डेवलपमेंट सेंटर है, वो 28 करोड़ का अदारा था, अपनी तरह का पहला अदारा, और सरकार ने पाँच साल वो चालू ही नहीं किया। अगर वो स्किल डेवलपमेंट सेंटर चालू होता तो 1600 बच्चे एक बारी में शिक्षा लेते, स्किल लेते और आगे अच्छी से अच्छी नौकरियाँ विदेश में भी पाते। तो ऐसी चीज़ें देख के बहुत दुख हुआ कि सरकारें आती जाती रह, रहेंगी, पर जो जनता का पैसा है उसको नहीं ऐसे छोड़ देना चाहिए। बिल्डिंग्स की कदर होनी चाहिए, जनता के पैसे से बनती है। तो ये बहुत दुख लगा कि डेमोक्रेसी में ऐसा, लोकतंत्र में ऐसा भी होता है कि जनता के पैसे को बर्बाद होने के लिए छोड़ दिया जाता है क्योंकि सरकारें, सरकार बदल गई है और वो किसी और ने बनाया। तो श्रेय की राजनीति से ऊपर उठकर राजनीति होनी चाहिए, मेरा ये मानना है।
क्या पापा राजनीतिक थे तो क्या आपको उस टाइम समय दे पाते थे?
जी आ, समय मत का एहसास होता था कि वो बिजी हैं, उनकी जो ड्यूटी परिवार से ऊपर जनता के प्रति है, पार्टी के प्रति है। तो बचपन में कभी इस चीज़ का एहसास नहीं हुआ क्योंकि मम्मा ने हमेशा समझाया कि वो काम कर रहे हैं, उनके दायित्व जो परिवार से ऊपर जनता के प्रति उनको पूरा करना है। पर ऐसा था कि फिर भी वो हमेशा बहुत टाइम देते थे। अगर मैं पढ़ रही हूँ, एग्ज़ाम है, तो रात रात को मेरे साथ बैठ के बैठे रहते थे, कॉफ़ी दे रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं मेरे साथ। तो एक हमेशा, और फ़ोन जब आए, हम बड़े हुए, तो अगर मैं कहीं बाहर हूँ, विदेश में हूँ और ट्रेन में हूँ, तो वो हमेशा चेक रखते थे। तो ये था कि हमेशा एक कम्युनिकेशन रहा, चिंतित रहते हैं हमेशा मेरे लिए और वो मुझे हमेशा पैम्पर करते हैं। तो क्वालिटी टाइम हमेशा वो मुझे देते रहे, पर कहीं ना कहीं जो एक सामान्य परिवार टाइम दे पाते हैं वो हम हमें मुश्किल होता था। तो गाड़ी में हमारी अक्सर जो परिवार टाइम इकट्ठे बिताता है वो गाड़ी में ही होता था। तो थोड़ा बहुत मुश्किल होता है राजनीति में, हर राजनेता के लिए, किसी भी विधायक के परिवार को त्याग तो देना ही पड़ता है।
आस्था जी, अब आप राजनीति में आ ही चुके हैं, तो इन फ्यूचर क्या आप अपने पिताजी की विरासत संभालेंगे हरोली से?
नहीं, मैं राजनीति में नहीं आई हूँ। हर कैंडिडेट के परिवार का दायित्व है कि वो कैंडिडेट का साथ दें। और यहाँ तो मुकेश जी पूरा प्रदेश संभाल रहे थे, पूरी पार्टी की जिम्मेदारी उन पर थी, तो वो स्टार कैंपेनर थे। तो मुझे हरोली इसलिए संभालना पड़ा। और बाकी मेरा, हमारे परिवार का भी फ़र्ज़ है हरोली के प्रति, हरोली की जनता के प्रति, इसीलिए मैं लगातार वहाँ जुड़ी, अपने लोगों से मिली और आगे भी हरोली की जनता के लिए हम जो काम हमसे हो पाएगा वो करेंगे। हम मुझे अपने पापा का कंधा बनना है क्योंकि मैं इकलौती औलाद हूँ और बेटी बेटों से कम नहीं आज की तारीख में, तो इसीलिए मैं बाहर निकली थी, लोगों के बीच जा रही थी।
आपसे अंतिम सवाल ये है कि अब उप मुख्यमंत्री हैं तो दायित्व बढ़ चुका है, अब हर इंसान भी वहां तक नहीं पहुंचता, कहीं ना कहीं आप तक भी लोग समस्याएं लेकर आएंगे, तो जो आपके पास समस्या लेकर आना चाहते हैं उनको आप क्या अपील करना चाहेंगे?
जी, वैसे तो मेरा सरकार में कोई दखल ना पहले था ना अब होगा, पर जो भी उनकी बात होगी हम सही चैनल से अपने पापा तक, सरकार तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। कोई आ, सरकार में दखल तो ना पहले था ना अब होगा, पर आपकी बात ज़रूर हम आगे पहुंचाएंगे।
धन्यवाद जी। तो ये थी आस्था अग्निहोत्री जी, जैसे इन्होंने कहा है कि मैं अपने पिता का कंधा बनूंगी, आज की डेट में बेटियां भी बेटे से कम नहीं है, ऐसा इन्होंने एक संदेश यहाँ पर दिया है और कहा है कि वो भी अपने पिताजी से कहेंगे कि चाहे खासकर जो युवाओं की इन्होंने बात की है कि हम युवाओं के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर यहाँ पर करेंगे। जो डिपार्टमेंट्स इनके पिताजी को दिए गए हैं उन पर भी कहीं ना कहीं, जैसे इन्होंने ट्रांसपोर्ट की बात की कि वो घाटे में चल रही हैं, उस पर भी कहीं ना कहीं अमल किए जाएंगे। और हम भी आपको शुभकामनाएं देते हैं कि आप अपने पिताजी के साथ कंधे के, के साथ कंधा मिलाएं और प्रदेश को प्रगति की राह पर ले जाएं। तो बने रहिए न्यूज़ ट्वेल्व के साथ, फिर किसी अपडेट के साथ आप लोगों के बीच आएंगे। तब तक के लिए।